केंद्र ग्री मंत्री अमिच्छा ने सुक्रवार को गांधी नगर लोकसवा सीट के लिए अपना नामांकन पत्र दाखिल किया वो लगता दूसरी बार यहां से भाते जुनतपाटी के उमिद्वार है अमिच्छा के साथ गुजरात के मुख्यमंत्री भुपेंद्र पतेल भी मौजूद थे उन्होंने ठीक दोपह साड़े बारा बजे राज की राजतहानी में गांधी नगर कलेक्टर और जिला चुनाव अधिकारी के समक्ष नामांकन पत्र जमा किया इस समय को विजय मुहरत माना जाता है पुर्वभाजपा अध्यक्ष ने दोहजार उनीस के आम चुनाव में गांधी नगर निर्वाचन शेत्रे से पांच लाग से अधिक मतों के अंतर से जीत हासिल की थी गुजरात की सभी 26 लोग सवा सीजों पर तीसरे चरण में साथ मही को मतोदान होगा नामांकन भरने के बाद शाह ने क्या कुछ कहा आई आपको सुनाते हैं गुजरात के मुख्यमंत्री स्रीफ भुपेंगर भाई मेरे साथी विधायक और मेरे दोनों दोनों इंचार्ज के साथ मैंने लोग सभा के लिए मेरा नामांकन गांधी नगर सीट से बढ़ा है मेरे लिए एक बड़ा गवरों का विशाय है जिस सीट पर से इसी क्षेत्र का प्रतिनीदीत को श्रद्दे अडवानी जी ने किया श्रद्दे अटल जी ने किया पर जिस सीट पर स्वयम नरेंद्र मोदी जी मत लाता है उस सीट को प्रतिनीदीत को करने का मुझे भार की जन्ता पार्टी ने दिया है मैं इसी सीट पर से तीस साल से विदायक संसद रहा हूँ यहीं मैं बहुत छोटे से एक बूत के कारेकरता से संसद तक पहुचा हूँ अपार प्रेम इस प्षेत्र की जन्ता ने मुझे दिया है और मोदी जी के नेत्रत में पहले मुख्य मंत्रिये नाते और बाद में प्रधान मंत्रिये नाते इस शेत्र में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकारों ने धेर सारे काम किये शिर्फ इस पांच साल के अंदर बाईस हजार करोर से ज्यादा डेवलप्मेंट के काम गांदी नगर लोक्षबाग शेत्र में हुए मुझे बड़ा संतोस इस शेत्र की जन्ता ने जब जब भी मैं पार्टी के लिए मेरे स्वयम के लिए ग्वत मांगने आया मुझे बड़े चाव से बड़े मन से आशिरवाद दिया है पर हमेशा मजबूत बहुमत के साथ चुनाव में चीता है इस बनाव प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई को तीसरी बार प्रधान मंत्री बनाने का चुनाव मैं गांधी नगर जन्ता गांधी नगर की जन्ता को अपिल करना चाहता हूं कि मोदी जी ने देश को सुरक्षित किया है देश को सम्रूत किया है और असी करोर से ज्यादा घरीबों के जिवन में नए उच्छा और नए आसा को उनर जिवित करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है ये चुनाओ में पुर्ण देश नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार चार सो पार के साथ प्रदानमंत्री बनाने के लिए उच्छाहित चुनाओ की गोशना के पहले और गोशना के बाद रादेश के लद्दाग छोड़कर मैं हर कौने में गया हूं हर जगे मोदी मोदी के नारों के साथ भारती जनता पार्टी के कारेकरताओं का स्वागत होता है जन सहलाब का अभूत पुर्व आसिरवाद और प्रेम नरेंद्र मोदी जी को प्राप्त हुआ है हम सभी भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं के लिए ये बहुत बड़ी उपलब्दी और एक प्रकार से सिध्धी का अनुभाव कराने वाली बाद है नरेंद्र भाई के नेटूतों में देश ने समगर दुनिया में नकेवल गवराव प्राप्त किया है अपना मजबूत स्थान बनाया है मोदी जी ने 2047 में पूर्ण विक्सित भारत और दुनिया में हर क्षेत्र में सर्वप्रथम भारत एक कल्पना को ये संकल्प को 130 करोर की जनता का संकल्प बनाने में सफलता प्राप्त दिया और अगर इस बुकाम पर देश को पहुँचाना है तो ये पांच साल बहुत महत्पूर्ण दस साल जो देश की जनता ने दिये वो यूपीय सरकार ने किये हुए घड़े भड़ने में कहे और ये पांच साल जो आने वाले हैं ये विक्सित भारत की भव्य इमारत बनाने की नीव डालने के पांच साल होने वाले हैं अता मैं गादी नगर मतक्षेतर की जनता और पूरे देश की जनता को करबद विनम्रता पूर्वक निवेदन करना चाहता हूं कि आप सभी लोग इतनी चिल चिलाती धूप में सुर्य आसमान में बीच में आ जाए उसके पहले वाट करें अपने परिवार का वाट करें और प्रचंद बहुमत के साथ हर जगे का मल को खिलाए और चार सो पार का लक्स जो भारती जनता पार्टी के कारे करताओं को मोदी जी ने दिया है इसको सीद्ध करने में हमारी सफलता करें हमेशा हमेशा की तरह आपके प्यार का मैं अमित साब फिर से एक बार वाट की अपिल करता हूं कि आईए सारे दस वजे आप सभी एक बार मत पिटियों को कमल से भर दिजे और मोदी जी के हाथ बद्बूत करिए वंदे मातरम भारत माता कीजे